पबजी हमसे था, हम पबजी से नहीं है।
Wait a minute.
जो भी है हम सब पबजी की वजह से हैं।
लो तो सुनो कि निकल गई गर्मी आने वाली है ठंड। वाह वाह। कि निकल गई गर्मी आने वाली है ठंड।
पूरी गांठ टिका ले एक जगह पे। ओ बादशाही लंड।
जय हिंद फ्रेंड्स। तो होली से दिवाली की छुट्टी मिलने तक जितनी भी चूतियाबिल घटनाएं हुई, इनमें कुछ लोगों के देश प्रेम की सच्चाई पानी पर तेल जैसे साफ नजर आई। और गाइस, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले इंडिया में पबजी के वर्जन खेलने वाला हर बंदा मुझे अनसब्सक्राइब कर दे, क्योंकि ये चैनल तुम्हारे लिए नहीं है। और जो भी BEING INDIAN में मेरे साथ है वो वीडियो को अच्छी लगने पर लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ऐसे दबा दो जैसे चाइना और पाकिस्तान पर एटम बम के लिए बटन दबाया हो।
इस कार को कोई कुछ नहीं कर सकता। 500 गोली मारो, 1000 गोली मारो, 1 लाख गोली मारो, बम मारो को।
बड़ी बड़ी बात मत चोद।
हाँ तो गाइज, अंतर्यामी जैसे चूतियाबिल स्ट्रीमर जिन पर विश्वास नहीं रहा मेरा अब, क्योंकि देश के जवान शहीद हो रहे हैं, पर नहीं, चाइना का ही चूसना है इन लोगों को। और एक बात, पबजी के आने के हाइप तो ऐसे बना रहे हैं जैसे जीबी रोड पर कस्टमर का वेट करती हुई लड़की। इनसे अच्छे तो बिंदास काव्या है यार, जिसको ये तो पता है कि पबजी बैन का मतलब क्या होता है। अब जरा खुद सोचो, इंडियन गवर्नमेंट अगर चाइना की हवा निकालने में लगी हो और इंडियन ही चाइना को सपोर्ट कर दें, तो इंडिया के फ्रीडम लीडर्स ऊपर से क्या ही नहीं सोचते होंगे कि इन चूतियों को आज़ादी दिला दी हमने।
जब मुख्य आर्थिक सलाहकार को ही पता नहीं तो किससे पूछें? अभी तक वित्त मंत्री और वाणिज्य मंत्री ने 24 घंटे हो जाने के बाद भी जीडीपी पर कोई बयान नहीं दिया है।
अब जिन गेंडा बुद्धि को यह नहीं पता कि जीडीपी होता क्या है और फिर भी जीडीपी गिरने पर किसी पॉलिटिकल पार्टी को कोस रहे हैं, तो मेरी नज़र में तो ये वही लोग हैं जो हगने के बाद उसमें कल की खाई हुई सब्जियां ढूंढते हैं। और इनसे तो बस यही कहूँगा कि भाई पढ़ाई लिखाई करो, आई ए एस वाई एस बनो, पर पॉलिटिक्स का काम पॉलिटिशियंस पर छोड़ दो। साले हाथ में चाइनीज़ फ़ोन लेके जीडीपी की बकचोदी मारते हैं। और मानता हूँ मजबूरी है, पर समझ तो होनी चाहिए कि जीडीपी एक देश के इंफ्रास्ट्रक्चर पर डिपेंड करती है। और यहाँ पे हिंदू मुस्लिम इतना चलता है कि आज़ादी के सत्तर साल बाद भी हम इसे डेवलप नहीं कर सके। पर आई होप कोरोना के चलते गवर्नमेंट को बहुत अच्छी सीख मिली होगी और 2024 में हमारे देश में एक बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। पर तब तक चाइनीज़ प्रोडक्ट का बायकॉट करो, क्योंकि कोई भी गवर्नमेंट किसी भी देश के प्रोडक्ट के लिए बॉयकॉट का ओपनली स्टेटमेंट नहीं दे सकती है, क्योंकि ऐसे चाइना के साथ साथ बाकी देशों के साथ भी इंटरनेशनल रिलेशनशिप ख़राब हो सकते हैं, जिससे इन फ्यूचर इंडिया को बहुत सारा नुकसान हो सकता है।
भारत के कुछ राजनीतिक दल और बुद्धिजीवी अब सरकार और सेना से इस एयर स्ट्राइक के सबूत मांग रहे हैं और ये पूछ रहे हैं कि बालाकोट में वायु सेना की कार्रवाई के दौरान गिराए गए बॉम्ब जैश के अड्डों पर गिरे थे या फिर जंगल के पेड़ों पर गिरे।
जैसे गधे से कितनी ही मेहनत करा लो मैनेजर नहीं बन सकता ना, वैसे कभी कभार बन जाते हैं। वैसे इन जैसों को चुनाव लड़ने के कोई अधिकार नहीं होना चाहिए। अब खुद बताओ, जिनकी वजह से हम चैन की नींद सो पाते हैं, उनकी वीरगाथा पर हम विश्वास न करें और उनसे सबूत मांगे, तो ये स्टेटमेंट देशद्रोहियों का नहीं माना जाएगा। मेरी मानो तो ऐसा स्टेटमेंट देने वालों को बॉर्डर पर हिंदुस्तानी भाइयों के कपड़े धोने की ड्यूटी पर लगा देना चाहिए, और ये ना माने तो इनसे इंडियन सिटीजनशिप छीन लेनी चाहिए।
आखिरकार वो इंतजार की घड़ियां समाप्त होने वाली है। सात साल तीन महीने तीन दिन के बाद निर्भया को इंसाफ मिलने का वक्त आ गया है। निर्भया के चारों दोषियों को फांसी के फंदे पर लटका दिया जाएगा।
बचपन में एक टोटका होता था, सर टकरा जाने पर हम दूसरी बार खुद ही सर को टकरा लिया करते थे ताकि लड़ाई ना हो या हम पागल ना हो। वैसे ही इंडियन गवर्नमेंट को दिवाली के पटाखों पर हमसे सर फोड़ने के बाद इंडिया में होने वाले रेप केस पर भी हमसे एक बार सर फोड़ना चाहिए, क्योंकि देश में कानून व्यवस्था ऐसी है कि रेप होने के बाद कोर्ट के चक्कर सात आठ साल तक काटने के डर से ना यहाँ 95 परसेंट तो केस दर्ज ही नहीं किए जाते। मानोगे नहीं, वर्ल्ड स्लोएस्ट थिंग्स में INDIAN RAPE CASE का रिजल्ट नंबर वन पर आता है। वैसे कर्स का रिप्लाई अभी भी दूसरे नंबर बना हुआ है और तीसरे नंबर पर आपके लाइक्स।
इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, पंजाब के अमृतसर में एक मजदूर की बेरहमी से पीट पीट कर हत्या कर दी गई है।
मजदूर की इतनी बेरहमी से पिटाई की गई कि उसकी मौके पर ही मौत हो गई।
भोसड़ी के हाथ में पेन आया है, शकला का बम वाली पेंसिल नहीं, जो तो भगवान बन गया हो, और भगवान तो बाद में बन लियो, तू इंडियन बन ले पहले। किसी की औकात तुमसे कम हो सकती है, पर स्वाभिमान को कभी अपने से तोला नहीं करते। मैं जो जिस प्रोडक्ट को तू भेजता है ना, उसको रेडी करने वाले को ऐसे बेइज्जत करके तो क्या ही इज्जत कमाएगा। इंडिया में मजदूर से मालिक तक सबका स्वाभिमान एक बराबर होना चाहिए, तब बनेंगे हम सच्चे इंडियन।
ऐसा लग रहा है कि दिल्ली की लड़ाई सीएए की रह नहीं गई है, फिर ये लड़ाई आज हिंदू मुस्लिम तक आ गई है।
इट्स लाइक
बाबूजी को तुम नहीं मारोगे मकबूल, हम मारेंगे।
अब जो बोलेगा कि सेंसिटिव टॉपिक नहीं होना चाहिए वीडियो में, तो भाई सॉरी, मैं कंटेंट डाल रहा हूँ, लोड़ा नहीं जो जैसा मर्जी डाल दूँ। और इस वीडियो से समझ जाओ कि दो शेरों की लड़ाई में फ़ायदा हमेशा तीसरे को होता है और कहीं ना कहीं फाइट में तीसरे का हाथ जरूर होता है। इसलिए आओ हम एक ह्यूमन बनते हैं और साथ ही एक इंडियन बनते हैं, क्योंकि बचपन से मैंने यही सीखा है कि जब भी हम जुड़े हैं तो इंडिया बनता है और जब भी हम टूटे हैं तो पाकिस्तान। तो चलो BEINGINDIAN की एक मुहिम चलाते हैं और ये वीडियो इंडिया के हर इंसान तक पहुँचाते हैं। एंड वीडियो यहाँ तक देख लिया तो चलो इस सेंटेंस को कमेंट बॉक्स में पूरा करते हैं। सारे जहाँ से अच्छा, आगे आप कमेंट में लिख दीजिए। थैंक यू गाइस वीडियो पर अभी तक बने रहने के लिए, और वीडियो से प्लीज़ रिलेट करना, क्योंकि वीडियो में मैंने किसी भी जात और धर्म को नीचे दिखाना नहीं चाहा है। तो गाइज आई होप आपने वीडियो को अच्छी लगने पर ऐसे कंटेंट के लिए चैनल के सब्सक्राइब बटन को बम से उड़ा दिया होगा। इसी के साथ आपसे बहुत सारा प्यार चाहूँगा लाइक के रूप में। अब फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, नए रोस्ट के साथ। तब तक के लिए love you guys, bye bye.